हेलो फ्रेंड्स आज हम गेहूं के अटे से एक स्वीट डिस बना के दिखाएंगे ये जटपट बनके त्यार हो जाएगा और खाने में ये बहुत टेस्ट लगता है चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे अभी एक बड़ा साः बाउर लेंगे इसमें डाल देंगे एक कप घ्यों का अटा जिससे आप रूटी बनाते हैं ओही अटा है अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इलाइची पाउडर, चाहे तो आप सोब भी डाल सकते हैं, वान थर्ड कप चीनी डाल देंगे, मिठा आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, नमक डाल देंगे स्वाट के हिसाब से, और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक बाटर त्यार करेंगे, जैसे इसमें जो गुटलिया है, सारा खतम हो जाएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पहले मिक्स कर लिजे, अभी थोड़ा पानी और डालेंगे, और इसको अच्छे से मिक्स कर लिजे, अभी देखिए इसमें जो सारा गुटलिया था, ये खतम हो गया है, इतना ही रहेगा थीक बाटर, अभी चलिए इसको फ्राइ करेंगे, फ्राइ करने के लिए कड़ाई में ऑईल को गरम करेंग और गरम होने के बाद अभी इसमें एक एक स्पून डाले के इसको फ्राय करेंगे, एक तरफ से हल्का सा गोर्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे, अगर आपको ज्यादा मिठा खाना पसंद है तो आप इसको चासनी में भी करके डाल सकते हैं, दिखिए इस से करके अभी हम सारे बना लेंगे दिखिए ये रेडियो हो गया ये बनाना बहुत आसाने और खाने में ये बहुत टेस्ट लगता है दिखिए अभी रेडियो हो गया आप एक बार इसको घर में बनाईए अगर बेरा वीडियो आपको अच्छा लगे मेरे वीडियो को लाइक जरकरना ना भूले